तो चलो बच्चों, एक अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं कि ये क्या कहते हैं इरोडोव का। तो इसमें बेसिकली ये कहा जा रहा है कि हमें एक कॉन्सेप्ट होता है सेल्फ एनर्जी का, उसके बारे में बात की जा रही है कि अगर कोई रिंग है, डिस्क है, वो बनता है तो proper potential energy of the gravitational interaction of the matter. और ये क्वेश्चन के मतलब ये क्या होता है, जो जैसे मान लो कोई सेल है, कोई डिस्क है, ठीक है, तो ये जो डिस्क है जब बना है किसी मटेरियल से, तो इसके खुद के पार्टिकल भाई आपस में अट्रैक्ट कर रहे होंगे ना, तो उन पार्टिकल को आपस में अट्रैक्शन की वजह से जो एनर्जी है उसको सेल्फ एनर्जी बोलेंगे। और वो एनर्जी किस फॉर्म में है, पोटेंशियल एनर्जी। ये आई कहाँ से, तो ये सारे के सारे मास इन्फिनिटी पर थे और उस इन्फिनिटी से लाने में इस डिस्क के रिंग या होलो स्फीयर, सॉलिड स्फीयर को बनाने में जो एक्सटर्नल एजेंट लाया होगा जो भी, उसी की एनर्जी इसमें स्टोर है। बात समझ में आ गई। तो चलो सबसे पहले मान ले ये इन्फिनिटी है, एक अननोन पॉइंट है और इस इन्फिनिटी पे सारे मास हैं, ठीक है ना। और ये जो छोटे छोटे मास हैं डी एम डी एम, ये छोटे छोटे पीस है मास, वो इन्फिनिटी पे है। तो जब मैं सबसे पहला मास लाऊंगा, समझ ना, दुनिया में सबसे पहला मास लाऊंगा तो मुझे कोई वर्क डन करना ही नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं वर्क डन है? क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो होगा। तो चलो यहाँ से मैं आ, मान लेते हैं पहला वाला, इस क्वेश्चन के दो पार्ट है, तो पहला पार्ट मैं पहले वीडियो में कर रहा हूँ और दूसरा पार्ट के लिए दूसरा वीडियो देख लेना, ठीक है। तो ये यूनिफॉर्म सेल है और इसकी मास एम राइज करना है आर। तो सबसे पहले इसकी मास कहाँ से कहाँ तक इंक्रीज करना है, मास पहले जीरो से जीरो से कैपिटल एम तक इंक्रीज करना है। चलो मान लेते हैं ये कैपिटल एम है, कैपिटल एम ये, तो ये सेल है जिसका रेडियस are है और मास कैपिटल एम है। तो बेसिकली इसको बनाने में कितनी एनर्जी खर्च हुई होगी, वही इसकी सेल्फ एनर्जी है, जो कि इसके पार्टिकल आपस में अट्रैक्शन कर रहे हैं उसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में है, ठीक है सब कुछ। तो चलो जो सबसे पहला जो एक छोटा सा, बहुत छोटा सा मास लेके आए, ठीक है, और इन्फिनिटी से लेके आए, आप किसी भी रास्ते से लेके आओ, ये पाथ इंडिपेंडेंट है, ठीक है। तो ये मैंने एम लेके आया और आर रेडियस का सेल बनाया, तो इसको लाने में मुझे कोई वर्क डन नहीं करना पड़ा होगा क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड था ही नहीं। बात समझ में आया। तो अब मैं इसी तरह से अब मैं छोटा मास डी एम लाऊंगा, तो छोटा एम तो मैं पहले ला दिया, अब मैं छोटा मास डी एम लाऊंगा और इसको कलेक्ट करूंगा और सिमेट्रिकली रखूंगा, ऐसे सेल के फॉर्म में सिमेट्रिकली रखूंगा। कुल मिला के ऐसे एक सेल बनाऊंगा जिसका mass zero to capital M तक लाऊंगा, राइज करेगा, मतलब एक हज़ार के जी का है तो एक हज़ार के जी तक लाऊंगा। सबसे पहले मैं कुछ दो के जी लाया था, फिर दो के जी पे छोटा सा three K G four K G ऐसे डी एम डी एम करके लाया और इस पूरे सेल को वन थाउजेंड के जी का था तो वन थाउजेंड के जी को बना दिया। बात क्लियर हो गया। और ये सेल वाइज जोड़ रहा हूँ मैं, सिमेट्रिकली जो है कैसे जोड़ रहा हूँ, सेल वाइज जोड़ रहा हूँ। तो अगर तुम देखोगे तो ये जो जो ये यहाँ से जो सेल वाइज है, तो ये जो छोटा जो एम मास का सेल बनाया हुआ एक एम एक जनरल मास है, फंक्शन है, तो इसका जो पोटेंशियल होगा minus G small m over R होगा। अब जो डी एम मास लाए हो फॉर डी एम मास, जो डी एम मास लाए हो उसको लाने में कुछ वर्क डन होगा, तो जो वर्क डन एक्सटर्नल एजेंट करेगा, एक्सटर्नल एजेंट का work done mass multiplied by change in potential energy, change in potential mass multiply work done equal to mass multiplied by change in potential, not potential energy, change in potential, ठीक है ना। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी और यही अपना पोटेंशियल आ ही जाएगा। तो change in potential external agent का work done potential final minus potential initial, कहाँ से ला रहे हो भाई, तो पोटेंशियल फाइनल भी हो गया और पोटेंशियल इन्फिनिटी से ला रहे हो, जीरो ले लिए, तो जो एक्सटर्नल एजेंट वर्क डन किया होगा वो डी डब्ल्यू और ये पोटेंशियल। बात समझ में आई। अब मैं अपने आप ये जो है मा डी डब्ल्यू जो वर्क डन है is equal to is general function, potential की वैल्यू रख दो G small m to capital R और ये आ जाएगा डी एम। बात समझ में आए। अब ये this is the small work done is is a function, general function है, ठीक है। General work done, general work done to collect to make the shell, D M thickness का सेल बनाने में एम मास का, एम एक जनरल मास है और वो डी एम बनाने में कितना वर्क डन हुआ होगा ये, तो हम लोग को टोटल वर्क डन चाहिए, तो टोटल वर्क डन चाहिए यहाँ से, तो इसको मैं इंटीग्रेट कर दूंगा। तो जब अब ये जो प्रॉपर लिमिट है, तो ये स्मॉल वर्क डन या पोटेंशियल एनर्जी तुम देखोगे तो जब कुछ भी मास नहीं लाए थे, m is equal to zero था, ठीक है, तो यहाँ से तुम देखोगे जो पोटेंशियल एनर्जी वर्क डन वो जीरो है, तो मास जीरो से कैपिटल एम हमें राइज करना है, स्मॉल एम की लिमिट जाएगी m is equal to zero to m is equal to capital M, और यहाँ से टोटल वर्क डन या potential energy of the interaction of particle, तो ये मैं बड़े आराम से ऐसे लिख सकता हूँ। तो यहाँ से तुम देखोगे कि जो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी माइनस जी आर कॉमन हो गया इंटीग्रेशन एम डी एम और ये आ जाएगा zero to capital M limit. यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे तो minus G M over R और एम का स्क्वायर बाई टू और लिमिट जाएगा इसका zero to capital M, zero to capital M बेटा। तो यहाँ से is equal to minus जी कैपिटल एम का स्क्वायर और two upon R, this is gravitational potential energy negative आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मास है वो आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं और इस इंटरेक्शन की वजह से इस सेल को बनाने में इस सेल को बनाने में जो एनर्जी खर्च हुई है वो, ये जो सेल है, समझना इस बात को, अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई यार। तो ये यहाँ से ये सेल है और ये सेल रेडियस are है और इसका मास कैपिटल एम है। तो इन्फिनिटी से इन्फिनिटी से लाने में सारे मास, ठीक है, लाने में जो एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी या जो वर्क डन हुआ वो है माइनस जी कैपिटल एम का स्क्वायर ऊपर टू are. तो बेहतर होगा कि इस रिजल्ट को याद रखो। अब याद करो कि अगर ये जो थीन सेल है, ये थीन सेल है, तो थीन सेल जिसकी रेडियस सिर्फ आर है, नहीं तो ठीक होता तो आर वन are to होता। याद करो कि अगर दोबारा इन सभी मास को मुझे इन्फिनिटी पे भेजना हो तो क्या होगा, ठीक है। If we we want to destroy this system, इस सेल को मैं डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ और इन सभी मास को मैं दोबारा इन्फिनिटी पे भेजना चाहता हूँ, तो if we destroy destroy the system, अगर मैं इस सिस्टम को डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ and send the mass infinity, send the mass जहाँ से आए थे उतना ही वहीं पर भेज दो, तो वहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी, जीरो। तो हमें कितनी एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, तो इसमें जो energy, potential energy, external energy जो देनी पड़ेगी वो plus G M R square over two R, मतलब इतना बाहर से अगर मैं एनर्जी दे दूँ तो कुल मिला के जो टोटल एनर्जी होगी निगेटिव होगी, और ये सारे के सारे मास इन्फिनिटी को शिफ्ट हो जाएंगे जहाँ से आए थे। तो I hope कि आपको सबसे बेस्ट एक्सप्लेनेशन मिला होगा, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है, नॉलेज मिलता है सबसे बेस्ट वाला, तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहो। Thanks for watching this video, bye bye, take care.